आज हम पढ़ेंगे अध्याय दस, मानव कल्याण में सूक्ष्म जीवों की भूमिका। आपने देखा होगा कि हमारे चारों ओर जो सूक्ष्म जीव मौजूद होते हैं, ये अक्सर आपने हमें नुकसान पहुंचाते हुए ही देखा होगा। जैसे कुछ सूक्ष्म जीव हमारे भोजन को ख़राब कर देते हैं, कुछ हमें शारीरिक रूप से नुकसान पहुँचा देते हैं, कुछ हमें रोगग्रस्त कर देते हैं, लेकिन सभी सूक्ष्म जीव हानिकारक नहीं होते हैं। कुछ ऐसे भी होते हैं जो हमें लाभ पहुंचाते हैं और ऐसे सूक्ष्म जीवों की संख्या बहुत ज़्यादा होती है। तो इस प्रकार से सूक्ष्म जीवों को हम दो श्रेणियों में बांट सकते हैं, लाभदायक सूक्ष्म जीव और हानिकारक सूक्ष्म जीव। आज हम बात करेंगे लाभदायक सूक्ष्म जीवों के बारे में। लाभदायक सूक्ष्म जीवों को उनकी भूमिका के आधार पर हम उन्हें कई वर्गों में बांट सकते हैं, जैसे घरेलू खाद्य उत्पादों में सूक्ष्म जीवों की भूमिका, औद्योगिक उत्पादन में सूक्ष्म जीवों की भूमिका, औषधि उद्योग में या औषधियों के निर्माण में सूक्ष्म जीवों की भूमिका, कृषि क्षेत्र में सूक्ष्म जीवों की भूमिका, वाहित मल उपचार में सूक्ष्म जीवों की भूमिका, ऊर्जा उत्पादन या बायोगैस उत्पादन में सूक्ष्म जीवों की भूमिका तथा जैव नियंत्रण कारक के रूप में सूक्ष्म जीवों की भूमिका। तो सबसे पहले समझते हैं घरेलू खाद्य उत्पादों में सूक्ष्म जीवों की भूमिका या सूक्ष्म जीवों का महत्व। आप लोगों ने देखा होगा कि दुकानों में या घरों में दूध से दही किस प्रकार से बनता है, उसमें जामन लगाते हैं। ये जो जामन है, इसमें थोड़े से ही जामन में लाखों करोड़ों की संख्या में दो प्रकार के बैक्टीरिया मौजूद होते हैं। इन बैक्टीरिया को हम स्ट्रेप्टोकोकस थर्मोफिलस और लैक्टोबैसिलस कहते हैं। ये बैक्टीरिया ही दूध को दही में परिवर्तित करते हैं। और सोचो, अगर ये बैक्टीरिया ना होते तो क्या कभी दूध से दही बनता? कभी नहीं बनता। आपने बटर मिल्क, जिसे हम छाछ कहते हैं, ये देखा होगा और पिया भी होगा। तो इसका निर्माण भी लैक्टोबैसिलस एसिडोफिलस नामक जीवाणु के द्वारा ही दूध से किया जाता है। दूध के लैक्टिक एसिड किण्वन द्वारा पनीर को तैयार किया जाता है। स्ट्रेप्टोकोकस तथा लैक्टोबैसिलस की विभिन्न जातियाँ पनीर बनाने में प्रयोग की जाती हैं। आप लोगों ने डोसा, उत्पम, इडली आदि तो खाए ही होंगे। क्या आपने कभी इनके बनाने की विधि के बारे में देखा है?
चावल और उड़द की दाल को मिक्स करके उसमें स्ट्रेप्टोकोकस जीवाणुओं द्वारा किण्वन कराया जाता है। इस किण्वित घोल से ही इडली, डोसा और उत्पम आदि बनाए जाते हैं। अक्सर हलवाई की दुकानों में जलेबी देखने को मिलती है। तो उस जलेबी का जो घोल होता है, मैदा का घोल, उसमें कुछ देर पहले या कुछ घंटों पहले खमीर मिलाया जाता है। और खमीर क्या है? खमीर ईस्ट होता है, जो कि एक कवक है, एक कोशिकीय कवक। इसका पाउडर मिला दिया जाता है और कुछ घंटों के बाद फिर इससे जलेबी तैयार की जाती है। डबल रोटी बनाने में, अर्थात ब्रेड बनाने में भी ईस्ट का उपयोग किया जाता है। नारियल के पानी अर्थात अथवा ताड़ वृक्ष में जो तना होता है, उससे स्रावित पदार्थ को किण्वित करके टोडी नामक एक पेय पदार्थ बनाया जाता है। दक्षिण भारत में टोडी को लोग बहुत पसंद करते हैं, इसे पीते हैं। एक पेय पदार्थ के रूप में इसका उपयोग बहुत अधिक किया जाता है। तो इसका उपयोग भी, इसका निर्माण भी सूक्ष्म जीवों के द्वारा ही होता है।